बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं malaicake. तो सबसे पहले हमने एक पैन लिया, उसमें मिल्क ऐड किया है। अब उस मिल्क में हमने इलायची पाउडर ऐड किया है। अब शुगर, पिसी हुई शुगर ऐड करेंगे और इसे सही अच्छी तरह पकने देंगे। इसे मीडियम आंच पर अच्छी तरह पकने देंगे। अब मैं इसमें ऐड करूँगी ऑल्फर क्रीम डालूँगी इसके अंदर। ऐड करूँगी मिल्क के अंदर ऑल्फर क्रीम। अब अच्छी तरह मिक्स करूँगी। फ्लेम ऑफ करके तो इसे डालेंगे, फ्लेम ऑन नहीं रखना। अच्छी तरह मिक्स करेंगे। अब मैं बीटर के साथ मिक्स करूँगी। ताकि क्रीम इसके अंदर अच्छी तरह मिक्स होकर तैयार हो जाइए। अब मैंने एक कढ़ाई ली है, इसमें मैं पानी डालूँगी और हीट अप के लिए ताकि ये तैयार हो तब तक हम पेस्ट बनाएंगे। अब हमने मिल्क लिया है, योगर्ट भी ले सकते हैं, मेरे पास योगर्ट अवेलेबल नहीं था इसलिए मैंने मिल्क लिया है। उसके बाद मैंने ऑयल एक कप डाला है, हाफ कप मैंने बेसन का डाला है, हाफ कप सूजी का डालूँगी। इसे मिक्स करूँगी, अच्छी अच्छी तरह से इसे मिक्स करूँगी। अब देखें थिक सा पेस्ट बन रहा है। बेकिंग पाउडर और baking soda half half teaspoon मैंने बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा और पिसी हुई शुगर और एक चम्मच वनीला सीरम का मैंने लिया है। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स करूँगी, सही अच्छे से बीट करूँगी ताकि ये सारी चीज़ें आपस में मिक्स हो जाएं। अब मैंने सबसे एंड पे इसमें सूजी ऐड की है। इसका थिक सा पेस्ट बनाएंगे हम। जब तक मैं ये पेस्ट तैयार करती हूँ तब तक आप मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।
अब देखिए पेस्ट तैयार हो गया। अब मैं इसे बाउल में ट्रांसफ़र करूँगी। अब मैंने सारा पेस्ट बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। पहले मैंने बाउल को ग्रीस किया, उसके बाद मैंने इसमें पेस्ट डाला है। अब देखें ये कितने हीटअप हो चुकी है। अब मैं इसमें बाउल रखूँगी, इस तरीके से रखूँगी, क्योंकि अगर हाथ से पकड़ के रखा तो हाथ जलने का ख़तरा है। मैं कवर इस तरीके से करूँगी क्योंकि मेरे पास क्योंकि मेरे पास दूसरा पेपर मौजूद नहीं था, इसलिए मैंने इस तरह से किया। अब देखें केक बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब हम इसे चेक करेंगे, ये बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे निकालेंगे बाहर। अब हमने इस छोटे से पिन के साथ इस तरह छोटे छोटे सुराख करने, ताकि जो मिल्क हम इसके ऊपर डालेंगे वो इसके अंदर जज़ब हो जाए। इस तरह हम करेंगे। अब ऊपर जो पहले मैंने मिल्क उबाल कर रखा था वही इसके अंदर डालेंगे। इसके ऊपर गार्निश के लिए मैंने पिस्ते बादाम काट के रखे हुए थे, वो डालूँगी। अब मैं इसे कट करूँगी। इस तरह कट करूँगी क्योंकि निकालने में आसानी होगी। अब हम इसे निकाल के चेक करेंगे। अब देखें बिल्कुल तैयार है। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। अपनी दुआओं में हमें भी याद रखना, अपना बहुत सारा ख्याल रखना। अल्लाह हाफिज़।